और उस टॉपिक को कवर करेंगे पहले तो, और उस टॉपिक का नाम है स्ट्रक्चर। ये क्या है स्ट्रक्चर, इसको डिटेल में अच्छे से समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मतलब ये स्ट्रक्चर एक ऐसा टॉपिक है कि मैं आपको बताता हूं कि आप C प्लस प्लस सीखोगे तो भी काम आएगा, जावा सीखोगे तो भी काम आएगा। कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming language की शुरुआत स्ट्रक्चर से होती है C language में। आप डायरेक्टली C प्लस प्लस में स्ट्रक्चर के बाद क्लासेस नाम की कंसेप्ट को सीखते हो, लेकिन शुरुआत तो यहीं से होती है। इसी के बारे में हमें बात करनी है। आपको डेटा टाइप्स तो पता होंगे कि जैसे इंट है, कैर है, फ्लोट है, अलग-अलग डेटा टाइप्स होते हैं। जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ इंट होता है, कैर होता है, फ्लोट होता है, और ऐसे कई डेटा टाइप्स हैं, डबल है, लॉन्ग है, बुलियन है, और भी डेटा टाइप्स हैं। ये जो डेटा टाइप्स हैं ये पहले से बनाए गए डेटा टाइप्स हैं। मतलब जब C language बनाई जा रही थी तब इन डेटा टाइप्स को बनाया जा रहा था, इंट को भी, कैर को भी, फ्लोट को भी, वो भी जितने भी है। इसीलिए तो इन्हें प्री डिफाइंड डेटा टाइप्स कहा जाता है, क्योंकि ये डेटा टाइप्स पहले से डिफाइंड किए जा चुके हैं जब C language बनाई जा रही थी उस समय। मतलब जब आप कोई भी प्रोग्राम शुरू करते हो तो अगर आपने लिखा मेन, प्रोग्राम को स्टार्ट किया, यदि आपने लिख दिया इंट एक्स, तो इसका ये मतलब है एक मेमोरी बनेगी जिसका नाम होगा एक्स और ये मेमोरी होगी इंट टाइप की। तो एक ये चीज आपको समझनी है। उसके बाद देखो मैं क्या बोलता हूं यहाँ पे, एक मेमोरी और बनानी है। अगर मैंने लिख दिया कैर वाई, इसका ये मतलब है कि एक मेमोरी और बनेगी जिसका नाम वाई होगा, जो कैर टाइप की होगी। ये सब कैसे पता चल रहा है हमें? हमें इसको देख के, ये डेटा टाइप है, मतलब किस टाइप का डेटा इसमें रखना है। ये ये मेमोरीज सारी रैम के अंदर बनती है। पहली भी बनी, दूसरी भी बनी, हो सकता है आप और फ्लोट टाइप का भी ब्लॉक बनाओ। अब बात आती इसमें रखने की। आपको इसका टाइप देख के पता चल जा रहा है इसमें रखना क्या है। मुझे तो इसमें इसको देख के पता चल जा रहा है कि इसमें मैं फाइव रख सकता हूँ। क्यों? क्योंकि ये इंट टाइप की है, इसलिए मैं इसमें कैरेक्टर्स नहीं रख सकता, मैं इसमें डेसिमल वाले नंबर्स भी नहीं रख सकता, क्योंकि ये इंट टाइप की मेमोरी है एक्स। और ये वाई कौन से टाइप की है? कैर है, मतलब इसमें मैं कैरेक्टर रखूंगा, y is equal to कोई भी कैरेक्टर। जब कैरेक्टर रखा जाता है तो सिंगल कोट लगाया जाता है, डायरेक्ट आप रख नहीं सकते, नहीं तो एरर आएगी। ये एक रूल है। यहाँ भी ये भी ठीक है। चलो अब इसके बाद बात आती है कि ये तो डेटा टाइप, चलो डेटा रखने का तरीका भी आपको बता दिया। मान लेते हैं और डेटा टाइप आप यूज करना चाहते हो।
मैं यहाँ लिख देता हूँ मनोज और लिख देता हूँ जेड। एक और मेमोरी बनाना चाहता हूँ। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। इसलिए गलत है, जब आप पहली लाइन लिखे थे तो इंट का मीनिंग ढूँढने कंपाइलर लाइब्रेरी फाइल में गया और उसने एक मेमोरी बनाई, समझ गया क्या होता है और एक्स नाम की। कैर वाई जब आपने लिखा तो कैर का मीनिंग ढूँढने लाइब्रेरी फाइल में गया और समझ गया कैर का मतलब क्या है, क्योंकि पहले से बताया हुआ है, उसने वैसी मेमोरी बनाई। वो मनोज का भी मीनिंग ढूँढने गया, लेकिन वहाँ मनोज के बारे में किसी ने नहीं बताया था। मतलब C language अगर डेनिस रिची ने बनाई थी, उन्होंने भी मनोज के बारे में नहीं बताया था। अगर वो मनोज के बारे में बताए होते तो एरर नहीं आती। एरर आने का रीज़न ये है कि उन्होंने मनोज के बारे में बताया ही नहीं, तो ये प्रॉब्लम है। इसीलिए ऐसी कोई मेमोरी नहीं बनेगी जेड नाम की जो मनोज टाइप की होगी। मनोज टाइप मतलब कौन सा टाइप पता नहीं, कैर मतलब कैरेक्टर रखो, इंट मतलब नंबर्स रखो, फ्लोट मतलब डेसिमल वाले नंबर रखो, मनोज मतलब क्या रखो, ऐसा तो कोई टाइप ही नहीं था, तो ऐसा नहीं है। तो ये मीनिंग ढूँढने भी जाएगा तो एरर दे देगा। लेकिन एक फैसिलिटी C language हमें देती है कि आप डेटा टाइप खुद भी बना सकते हो। अगर उन्होंने नहीं बनाई 1970 1980 में, तो आप 2023 में आप बना सकते हो, कभी भी बना सकते हो आप। तो आप खुद भी डेटा टाइप क्रिएट कर सकते हो। डेटा टाइप तो पहले से बने हुए हैं मैं मानता हूँ, लेकिन आप खुद भी बना सकते हो। आप बोलोगे मुझे मनोज के बारे में बताना है। देखो फंक्शन अलग था जो मैंने पढ़ाया था, उसके आगे दो ब्रैकेट्स आते हैं, ये फंक्शन है। फंक्शन को कॉल करने के लिए इधर भी देखो ब्रैकेट लगाना पड़ता था। मनोज नाम का फंक्शन कॉल हुआ, इसके अंदर की लाइन चल गई, लेकिन मैं फंक्शन नहीं बना रहा हूं, मैं ब्रैकेट्स यहाँ से हटा देता हूं। यहाँ पे मैं डेटा टाइप बनाना चाहता हूं, मैं एक यूजर हूं, मैं एक डेटा टाइप को यहाँ डिफाइन करना चाहता हूं, तो ब्रैकेट्स नहीं आएंगे। अब मनोज का मतलब क्या, मैं बोल देता हूं int A char B float C, मान लेते हैं आपने ऐसा लिख दिया। हो सकता है दो ही मेंबर्स आपने बनाए होते, एक दो, हो सकता है तीन बना, बना दिया आपने, चार बना सकते थे, दस मेंबर्स बना सकते थे, सौ बना सकते थे, तो आपकी चॉइस है। अब इसके बाद हो सकता है एक ही बनाते, तो कंपाइलर जब पढ़ेगा मनोज तो इसका मीनिंग ढूँढने पहले प्रोग्राम में आता है, नहीं मिलता है तो लाइब्रेरी फाइल में जाता है और एरर देता है। मिल गया उसे प्रोग्राम में ही, मनोज का मतलब है int a char b float c, ये मनोज का मतलब है। तो एक मेमोरी जब बनेगी z नाम की तो उसमें a बनेगा, उसमें b बनेगा, उसमें c बनेगा, एक इंट टाइप का बनेगा, एक कैर टाइप का बनेगा और एक फ्लोट टाइप का बनेगा। और ये पूरा का पूरा जो ब्लॉक है वो मनोज टाइप का है। वैसे इंट होता है फोर बाइट का, फ्लोट होता है वन बाइट का, सॉरी कैर होता है वन बाइट का, फ्लोट होता है फोर। मतलब मनोज जो है वो नाइन बाइट का डेटा टाइप है ना, चार चार आठ और एक नौ। तो अगर आपसे कोई पूछे मनोज कितने बाइट का डेटा टाइप है तो आप बोल सकते हो नौ बाइट का। अगर आपसे कोई पूछे इंट कितने बाइट का है तो आप बोलोगे चार, कैर वन, फ्लोट फोर, लेकिन मनोज नाइन। आप ऐसा लिखोगे। लेकिन एक बात और है, अगर मैं फिर से लिख दूँ मनोज डब्ल्यू तो फिर से एक मेमोरी रैम में बनेगी डब्ल्यू नाम की, उसमें भी तीन ब्लॉक्स होंगे ए बी सी, उसमें भी इंट होगा, कैर होगा, फ्लोट होगा, ऐसे ब्लॉक्स होंगे, देख लो। और ये जो ब्लॉक्स होंगे ना फोर वन फोर नाइन, कौन से टाइप के हैं? मनोज टाइप के हैं। तो जब आप इंट लिखोगे तो ऐसा बनेगा, कैर लिखोगे तो ऐसा बनेगा, मनोज लिखोगे तो ऐसा बनेगा, मनोज लिखोगे तो ऐसा। ये आपने बनाया हुआ डेटा टाइप है। तो आप ना छोटे छोटे डेटा टाइप्स को मिला के एक नया डेटा टाइप बना सकते हो, ये फैसिलिटी आपके पास है। अलग अलग डेटा टाइप जैसे इंट, कैर, फ्लोट, तीनों अलग अलग है। अलग अलग डेटा टाइप को कंबाइन करके एक नया डेटा टाइप बना सकते हो। आपको क्या अलग से डेटा टाइप बनाना नहीं आता, आप खाली दूसरे डेटा टाइप जो पहले से बने उनको मिला के एक नया बना दे रहे हो, बोल रहे हो मैंने बनाया। तो ये जो है ना डिफरेंट डेटा टाइप के कलेक्शन को आप कर रहे हो, मतलब आप डिफरेंट डेटा टाइप को कंबाइन कर रहे हो, कलेक्ट कर रहे हो, इंट, कैर, फ्लोट वगैरह जो भी दिख रहा है। तो ये जो है, लेकिन आपको अगर ऐसे डेटा टाइप बनाना है तो C programming में एक रूल है कि आपको ना यहाँ स्ट्रक्ट कीवर्ड लगाना पड़ेगा और यहाँ सेमी कोलन देना पड़ेगा, और जब जब उसको बनाओगे तब तब हर बार स्ट्रक्ट लिखना पड़ेगा। ये रूल है। कर लिया रूल को फॉलो, बस यही है स्ट्रक्चर और कुछ नहीं है।
लेकिन बात ये आती रखेंगे कैसे? जेड में रखना चाहते हो क्या इंट ए में, तो आप a is equal to five नहीं लिख पाओगे, एरर आएगी। फाइव कहाँ पे है, कहाँ पे है? यहाँ पे भी ए है, यहाँ पे भी ए है, फाइव कहाँ रखे? इसीलिए ये गलत है, आपको लिखना पड़ेगा ये जो जेड नाम की मेमोरी बनी है ना, उसके अंदर जो ए है उसमें फाइव रखा जाए, डॉट लगाना पड़ता है। ये जो जेड नाम की मेमोरी है ना, उसके पास जो बी है ना, कैर टाइप का है, उसमें टी रखा जाए तो टी इधर आएगा, ऐसे करके। हाँ, लेकिन अगर आपने लिख दिया डब्ल्यू के ए में ट्वेंटी वन रखो तो इधर ट्वेंटी वन आएगा, इधर नहीं। तो आप ना डॉट लगा के मेंबर्स को एक्सेस कर सकते हो, डॉट लगा के उस मेमोरी का नाम डॉट। ये तो एक चीज नोटिस करो ना, स्ट्रक्चर क्या है? Collection of different data type, अलग-अलग डेटा टाइप के कलेक्शन को। मैं जब एरे पढ़ा रहा था तो मैंने आपसे एक बात बोली थी कि array is a collection of same data type, लेकिन structure is a collection of different data type. ये है structure. We can create user defined, I am a user and I am defining the data type. मतलब डेटा टाइप के कितने टाइप्स बताया मैंने अभी? दो, तीन नहीं दो बताया। एक प्री डिफाइंड डेटा टाइप और एक यूजर डिफाइंड। जो पहले से डिफाइंड है इंट, कैर, फ्लोट वगैरह सारे, वो है प्री डिफाइंड। और आप जो डिफाइन करोगे यूजर डिफाइंड डेटा टाइप, वो या तो स्ट्रक्चर की मदद से करोगे या तो यूनियन। यूनियन भी पढ़ना है, C language में यूनियन भी होता है, पढ़ेंगे बाद में। तो we can create user defined data type with the help of structure. Structure is a collection of different data type. ये पॉइंट है। एक बात बताता हूँ, C प्लस प्लस में भी सेम है, सेम सब कुछ, बस C प्लस प्लस वाले बोलते हैं फिर से क्यों लिख रहे हो, डिफाइन करते समय लिखे ना, फिर से मत लिखो, तो उसमें सिर्फ मनोज लिखोगे तो भी चलेगा। लेकिन C प्लस प्लस का रूल है ना, हम C में क्यों फॉलो करें उसे, एरर आ जाएगी। बस यही है। लेकिन मनोज नाम क्यों रखा मैंने, नहीं रखना चाहिए था, स्टूडेंट ही रख दिया होता और बोल दिया होता स्टूडेंट का मतलब होता है int roll number, char name, float percentage, ऐसे लिख दिया होता, बात खत्म हो गई होती। क्या जरूरत है मुझे मनोज रखने का नाम, क्या जरूरत है एबीसी। थोड़ा रिलेटेड लगे तो अच्छा भी लगे, ऐसा जरूरी नहीं, आप तो कुछ भी ले सकते हो, मैं तो एक बात बता रहा हूँ।